Welcome back viewers, इस समय की बहुत बड़ी खबर आ रही है। उत्तर प्रदेश में शिवपाल यादव ने अधिकारियों को खुली धमकी दे डाली है। कार्यकर्ता लाल कलम से अधिकारियों का नाम लिख लें। सीधे तौर पे कहा गया है एसपी की सरकार बनेगी तो पूरा हिसाब किताब होगा। 2027 में बन जाएगी samajwadi party की सरकार तो अधिकारियों के साथ पूरा हिसाब किताब होगा। शिवपाल यादव की अधिकारियों को यह बड़ी धमकी है। शिवपाल यादव की अधिकारियों को यह बड़ी धमकी है। इस समय की बड़ी ब्रेकिंग स्टोरी है। सीधा मैं सुधांशु त्रिवेदी का रुख करता हूं। सुधांशु त्रिवेदी, 27 में सपा की सरकार आ रही है, अधिकारी नोट कर ले।
देखिए, वो जो ख्वाबों ख्यालों वाली सरकार है और जिस प्रकार की बात बोल रहे हैं, इनकी दो बातें समझिए। इनकी मानसिकता यही है। अभी 2022 के चुनाव में याद करिए, akhilesh yadav जी की रैली का वो वीडियो, ए पुलिस, ए पुलिस संभल के रहो। याद करिए संभल के इनके कार्यकर्ता का वीडियो जिसमें पुलिस वाले से ने चालान किया, बगैर हेलमेट के चल रहा था, तो कहता अब कर ले तू चालान, इसके बाद या तो तू रहेगा मैं या रहूंगा। तो इसलिए ये जो आप ये बात करें, और अंत में एक ऑन द लाइटर नोट मजाक में कहना चाहूं, एक हम लोग की तरफ गांव देहात में कहावत होती है कि आधी रात का खांसी आवे और सही शाम से मुंह फैलावे। मतलब मैं सोच रहा हूं कि आधी रात को खांसी आएगी तो सूरज ढलते ही मुंह फैलाना शुरू कर दिया। मेरे भाई, अभी 2027 बहुत दूर है और याद रखिए कि 17 में भी हमारी सरकार थी, 22 में भी हमारी सरकार है, 27 में भी हमारी सरकार रहेगी। वैसे शिवपाल जी के ये अरमान हैं या ये अखिलेश जी के अरमान पर पानी फेरने का काम है, ये जरा मुझे लगता है सुनील जी से पूछ लीजिए।
जी जवाब जवाब लेते हैं। ओके ओके जवाब जवाब। सुनील यादव,
जी जी।
ये धमकी भरा अंदाज सपा सपा में अलाउड है?
देखिए अमीश भाई, आ, मैं आपके कार्यक्रम के नहीं नहीं कोई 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 धमकी भरा अंदाज नहीं है।
अब्बास अंसारी भी मुझे याद आ रहे हैं जिन्होंने अब जिन्होंने पुलिस के लिए बोला था कि हिसाब किताब पूरा होगा 2022 में, कोई अफसर कहीं नहीं जाएगा।
मुझे लगता है मुझे लगता है
अब्बास अंसारी ने बयान दिया था।
आ, मुझे लगता है कि जैसे आ, मेरे जैसे कार्यकर्ता के पास लाल डायरी है, लाल पेन से उन सभी अधिकारियों का नाम और उन सभी भारतीय जनता पार्टी के नेताओं का नाम लिखा जा रहा है जो गलत कर रहे हैं, जो जिम्मेदारी से हट करके काम कर रहे हैं, जो कानून को तोड़ करके काम कर रहे हैं। स्वाभाविक है उनके नाम होंगे तो उनको जेल भेजना थोड़ा आसान रहेगा, उनका इलाज करना थोड़ा आसान रहेगा, तो उसमें कौन सी बड़ी बात है? जो कानून तोड़ेगा उसकी जगह तो जेल में है। भाई bjp अभी सरकार में है, आप दंगाइयों को बचा सकते हो, भ्रष्टाचारियों को बचा सकते हो, बलात्कारियों को बचा सकते हो, लेकिन जब जनता जनार्दन का निर्देश आदेश आ जाएगा आपको बदलने का, मैं एक बात केवल कह दूं, एक बात कह दूं, मैं, मैं केवल एक बात कह के खत्म कर रहा हूं।
जी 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 thirty second, thirty second, thirty second, okay Sudhanshu thirty second, then Anand Dubey. Ji ji टाइम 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 लिमिट है।
दो हजार, दो हजार सत्ताईस का चुनाव जब होगा तो दिल्ली में मोदी जी की सरकार नहीं होगी, ये आप नोट कर लीजिएगा।
ओके सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, 2027 का जब चुनाव होगा तो मोदी जी की सरकार नहीं होगी और सपा का नंबर इतना अच्छा आया कि उन्हें पूरा अनुमान है कि 27 में सपा आएगी और सब कुछ बदल जाएगा उत्तर प्रदेश के अंदर।
और 24 में हम लोगों ने हाफ किया है, 27 में हम लोग साफ करेंगे।
आ, देखिए, एक इनके दिल की आरजू कैसे उभर के सामने आ गई, इनके मुंह से निकला जेल जाएंगे, जबकि जेल जाना अदालत तय करती है। आ गई सपा की असली हकीकत सामने। और 27 तो मेरे भाई छोड़िए, पहले 7 सीटों का मामला तय कर लो और उसके बाद बताना कि 27 में सरकार रहेगी या नहीं। इसीलिए मैं कह रहा हूं, ये ख्वाबों ख्यालों की बात छोड़ दीजिए, तुम्हें इस बात का यकीन ही नहीं है कि तुम्हारे पैरों के नीचे जमी ही नहीं है। इसलिए पहले हमसे लड़ना छोड़िए, जरा congress से बंटवारा कर लीजिए, वो जो एक वाले वोट के लिए आपके साथ लड़ रहे।
ठीक है जी जी जी। आनंद आनंद दुबे, आनंद दुबे, आप भी कोई लाल डायरी में लाल पेन से नाम लिख रहे हैं अधिकारियों के? अब आपने गमछा तो लाल डालना शुरू कर दिया है, कल लेफ्ट से तो अलायंस नहीं कर रहे अब।
नहीं देखिए ऐसा है, नहीं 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 मैं तो भगवा हमेशा पहनता हूं।
नहीं, भगवान ही लाल लग रहा है दूर से तो, ये तो लाल लग रहा है
नहीं नहीं हम तो भगवा हमेशा पहनते हैं, ये भगवा है। नहीं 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 ये भगवा, यही तो आपकी नजर।
पर
भगवान, अब अमीश भाई आप तो इतने वरिष्ठ पत्रकार हैं, ध्यान से देखिए ना, bjp के चश्मों से मत देखिए, bjp की आंखों से मत देखिए, अपनी आंखों से देखिए।
नहीं, भगवान कहीं से नहीं लग रहा, लग तो लाल ही रहा है। अरे हमारा चश्मा, हमारा च, हमारा चश्मा देश का चश्मा है। आपको पता नहीं क्यों भाजपा का लग रहा है, लेकिन ये लग लाल रहा है।
देखिए ऐसा है, देखिए देखिए ऐसा है, देखिए ऐसा है कि जब भारतीय जनता पार्टी, मेरे को तो चश्मा ही नहीं लगा है, जब भारतीय।
आप अपना चश्मा जरूर चेक कराइएगा, हो सकता है। शुक्रिया, शुक्रिया सर, शुक्रिया। बिल्कुल चश्मे पे कभी और बात कर लेंगे, लेकिन फिलहाल आज के aar paar के एडिशन में इतना ही। लेकिन चश्मा पहन के अमन चोपड़ा जरूर तैयार हैं अगले कार्यक्रम के लिए।